जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं हूं रवि कुमार सक्सेना, आपका अपना छोटा सा प्यारा चैनल नंबर वन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज से हम लोग Applied Physics वन शुरू करने जा रहे हैं। अगर आप Polytechnic SBT बिहार से करते होंगे तो फर्स्ट सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है Applied Physics वन। तो देखिएगा Applied Physics वन का सब्जेक्ट कोड क्या है, तो हमने यहाँ पर लिखा है two double zero double one zero two. अब आप जब भी किसी भी सब्जेक्ट के बारे में आप अगर अध्ययन करते हैं तो Polytechnic करते समय आपको सब्जेक्ट कोड की ज़रूरत पड़ेगा, चाहे वो लेबोरेटरी हो चाहे वो सब्जेक्ट हो। यानी कि सब्जेक्ट कोड ज़रूरी है किसी भी सब्जेक्ट के लिए, क्योंकि आपने टेंथ क्लास तक कभी पढ़ाई किया होगा तो उसमें भी सब्जेक्ट कोड रहता है, लेकिन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ता था, लेकिन इसमें आपको याद करना है। यानी कि सब्जेक्ट कोड क्या है, two double zero double one zero two. Last का कोड को देखिएगा जीरो टू है, यानी कि ये जो है सेकंड पेपर है। जीरो टू है मतलब ये सेकंड पेपर है, और सेकंड पेपर किसका है, तो ये ग्रुप वन का अर्थात सेमेस्टर वन का सेकंड पेपर है जिसका नाम है Applied Physics वन। और टू क्या शो करता है, जीरो टू मतलब इसका जो एग्जाम होगा, अर्थात जब आपका फाइनल एग्जामिनेशन होगा, चाहे आपके कॉलेज में मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन होगा, किसी भी प्रकार का एग्जाम होगा, तो ये जो है सेकेंड डे में अर्थात पहला दिन छोड़कर दूसरा दिन में जो है इस सब्जेक्ट का एग्जाम होगा। ठीक है, यानी कि पहला पेपर छोड़कर जो दूसरा पेपर होगा वो Applied Physics वन का ही एग्जाम होगा। तो इससे आप पता कर सकते हैं कि हमारा एग्जामिनेशन जो है किस दिन में पड़ेगा। अब हम बात करते हैं सब्जेक्ट के जाने से पहले कितना इसका मार्क्स है। तो देखिएगा Applied Physics वन का टोटल मार्क्स जो है हंड्रेड है। जिस तरह से आप लोग जो है टेंथ क्लास तक किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ते होंगे तो अधिकांश जो है हंड्रेड मार्क्स का जो है सब्जेक्ट पेपर होता था। तो ये भी Applied Physics one hundred marks का टोटल है, जिसमें से आपको हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम नहीं लिखना है। हंड्रेड मार्क्स में से आपको एक किस तरह से बांटा गया है उसको समझिए। इंटरनल मार्क्स थर्टी मार्क्स है। अब इंटरनल मार्क्स क्या होता है इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। इंटरनल मार्क्स ये होता है कि आपको कॉलेज के तरफ से दिया जाता है। अब आपके मन में सवाल उठता होगा कि कॉलेज के तरफ से ऐसी अनाधुन दे दिया जाएगा, नहीं, तो कॉलेज के तरफ से मार्क्स जो है आपके पढ़ाई के अनुसार दिया जाता है, आपके डिसिप्लिन के अनुसार दिया जाता है, आपके अटेंडेंस के अनुसार दिया जाता है, आपका क्लास टेस्ट जो होता है उसके परफॉर्मेंस के आधार पर दिया जाता है। तो ये जो है तीस मार्क्स है, यानी कि इंटरनल मार्क्स हो गया तीस मार्क्स। अब बचा कितना, तो सत्तर। तो सत्तर मार्क्स जो है आपका एक्सटर्नल एग्जामिनेशन होगा। एक्सटर्नल एग्जामिनेशन कहने का मतलब आपको सेंटर पर जाकर एग्जाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यही जो है एक्सटर्नल एग्जामिनेशन होता है, इसी के लिए बच्चा लोग को पढ़ाई करना पड़ता है, क्योंकि इसको हम लोग बोलते हैं फाइनल एग्जामिनेशन, यानी कि एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन भी आप इसको कह सकते हैं। तो फाइनल एग्जामिनेशन 70 मार्क्स का हो गया। अभी आपको समझ में आ गया कि टोटल मार्क्स जो है Applied Physics में 100 है, 100 में जो है 30 मार्क्स आपको इंटरनल है, यानी कि कॉलेज के तरफ से मिलेगा। तो कॉलेज के तरफ से किस तरह से मिलता है ये हमने आपको बताया। उसके बाद जो है एक्सटर्नल एग्जामिनेशन अर्थात फाइनल सेमेस्टर में जब एग्जामिनेशन होगा तो 70 मार्क्स का होगा। अब हम बात करते हैं कि पास होने के लिए कितना मार्क्स चाहिए। तो सबसे पहले देखिएगा, मान लीजिए इंटरनल मार्क्स 30 है तो उसमें से मिनिमम मार्क्स आपको कितना लाना है पास होने के लिए, यानी कि टीचर आपको कितना मार्क्स देंगे तब आप पास हो सकते हैं। तो मिनिमम जो है 12 नंबर है। कितना नंबर है? 12 नंबर। यानी कि अगर टीचर आपको, कॉलेज आपको 12 नंबर नहीं देगा ना तो आप फेल हो जाइएगा। यानी कि मिनिमम नंबर आपको 12 नंबर इंटरनल मिलना चाहिए, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम बात करते हैं 70 मार्क्स का जो इंटरनल एक्सटर्नल एग्जाम होगा, तो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन जो फाइनल एग्जाम में होगा उसके लिए कितना मार्क्स चाहिए, तो उसके लिए 28 मार्क्स चाहिए। यानी कि मिनिमम जो मार्क्स है 28 होगा तब आप पास कहला सकते हैं। देखिएगा 30 में आपको 12 लाइएगा तब पास होइएगा, और 70 में आप 28 लाइएगा तब पास होइएगा। अब आपके मन में सवाल उठता होगा कि सर हम 70 में 70 ला दें और इंटरनल में 30 में 11 ला दें तो क्या हम पास हो सकते हैं? नहीं, दोनों में आपको मिनिमम जो मार्क्स है उसको लाना ही पड़ेगा। यानी कि चाहे आप 70 में 70 ला कर टॉप भी कर जाएं, अगर आपको कॉलेज अट्ठा सॉरी 30 में अगर 12 नंबर नहीं देगा, 30 में अगर 10 दे दिया, 11 दे दिया तो आप फेल ही कहलाइएगा। आप कितना भी टॉप होकर भी आप पास नहीं हो सकते हैं। यानी कि दोनों में आपको पासिंग मार्क्स लाना है, इसमें 12 इसमें 28, यानी कि टोटल मार्क्स कितना हो गया तो 40 नंबर। मिनिमम जो आपको 100 मार्क्स में पास मार्क्स के लिए चाहिए वो है 40 नंबर, यानी कि 40 नंबर अगर आपका आ जाता है तो आप जो है पास कहला सकते हैं उस सब्जेक्ट में। तो ये आपका जो है हमने आपको एसबीटी बिहार का एग्जामिनेशन का जो पैटर्न होगा Applied Physics 1 का, वो हमने आपको समझाने की कोशिश किया। अब हम बात करते हैं Applied Physics 1 का सिलेबस के बारे में। तो देखिए Applied Physics 1 में टोटल सिलेबस में आपको मिलेगा 6 यूनिट। पहला यूनिट का नाम है physical world units and measurement, यानी कि इसमें जो है यूनिट के बारे में पढ़ना है, मेजरमेंट के बारे में पढ़ना है, एरर के बारे में पढ़ना है, और आपको जो है हम डिटेल में आपको बताएंगे कि क्या-क्या पढ़ना है। तो पहला यूनिट ये रहा।
दूसरा यूनिट का नाम है फोर्स एंड मोशन, ठीक है। उसके बाद तीसरा यूनिट का नाम है पावर, यानी कि work power energy. Third unit है वर्क पावर एनर्जी और फोर्थ यूनिट का नाम है रोटेशनल मोशन। और जो पांचवा यूनिट है उसका नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर और छठा यूनिट है हीट एंड थर्मोमेट्री। यानी कि टोटल जो यूनिट हो गए छः हो गए Applied Physics 1 में। अब Applied Physics 1 जो है सेमेस्टर 1 में पढ़ना है। अब आपके मन में सवाल उठता है कि सेमेस्टर 1 में कौन स्टूडेंट्स आएंगे, तो इसके लिए हमने वीडियो ऑलरेडी प्रोवाइड किया है पहला दिन ही, जब हमने इंट्रोडक्शन दिया था डिप्लोमा का Polytechnic का, उस समय हमने जो है वीडियो को प्रोवाइड किया था कौन सा सेमेस्टर के स्टूडेंट्स कौन सा ब्रांच वाला पेपर जो है कौन सा सेमेस्टर के स्टूडेंट पढ़ेंगे। यानी कि आप सिविल है तो कौन सा सेमेस्टर वाला पहले पढ़िएगा, अगर आप मैकेनिकल है तो कौन सा सेमेस्टर वाला पहले पढ़िएगा। ये सारा चीज़ जो है हमने पहले ही वीडियो में आपको बताया था। तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने आपको बताया कि Applied Physics 1 का किस तरह से आपका मार्क्स का जो है, किस तरह से पास मार्क्स क्या है, इंटरनल में पास मार्क्स क्या है, एक्सटर्नल एग्जामिनेशन में पास मार्क्स क्या है, उसके बाद कितने इसमें यूनिट हैं। तो देखिए इस चैनल पर अर्थात नंबर 1 क्लासेस पर मैं क्या करूंगा कि आपको टॉपिक वाइज यानी कि अकॉर्डिंग टू SBTE Bihar के सिलेबस के अनुसार टॉपिक्स वाइज आपको वीडियो लेक्चर प्रोवाइड किया जाएगा। आपको क्या करना है कि आपको केवल चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, यानी कि जो चैनल पर आप वीडियो देख रहे हैं नंबर 1 क्लासेस, उसको आपको सब्सक्राइब कर देना है। सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसा नहीं लगता है। और उसके साथ ही साथ आपको बेल आइकन को दबा देना है, घंटी जैसा होगा उसको आपको दबा देना है, जिसके कारण जब कभी भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आएगा। तो नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा कि नंबर 1 क्लासेस की टीम ने हमारे लिए वीडियो को अपलोड किया है। ऐसे आप यूट्यूब खोलिएगा तो आपको स्क्रॉल करने पर मिलेगा और शायद नहीं भी मिल सकता है, इसलिए आप सब्सक्राइब के साथ साथ आप बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। अगले वीडियो लेक्चर में हम यूनिट नंबर 1 स्टार्ट करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को साझा कीजिए अर्थात शेयर कीजिए ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। तब तक के लिए मैं विदा लेता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।